नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
सीएम नीतीश कुमार ने किया ऐलान, बिहार में 8 जून तक बढ़ा लॉकडाउन, व्यापार के लिए मिलेगी छूट। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए लॉकडाउन को एक सप्ताह अर्थात 8 जून तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है, लेकिन व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट दी जाएगी। सभी लोग मास्क पहने और सामाजिक दूरी का ख्याल रखें। सीएम अरविंद केजरीवाल का बड़ा बयान, कहा जून में दिल्ली सरकार को मिल सकती है रूस में बनी हुई स्पुतनिक वैक्सीन। जी हां, कोरोना वैक्सीन की कमी झेल रही दिल्ली को रूस में बनी हुई स्पुतनिक वैक्सीन मिलने की उम्मीद है। आने वाले दिनों में यानी कि जून महीने के अंदर ही दिल्ली सरकार को स्पुतनिक वैक्सीन मिल सकती है। हालांकि शुरुआत में दिल्ली सरकार को सीमित संख्या में ही यह वैक्सीन उपलब्ध हो सकेगी। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दिल्ली को स्पुतनिक से वैक्सीन मिलने का भरोसा है। संभवतः जून में वैक्सीन की कुछ डोज मिलने की उम्मीद है। वैक्सीन की कमी पर सीएम अरविंद केजरीवाल ने कहा कि सभी राज्य सरकारें अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर चुकी हैं, लेकिन अभी तक एक भी राज्य अपने स्तर पर एक भी वैक्सीन लाने में सफल नहीं हुई है। वैक्सीन की खरीद और उत्पादन करना केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है। एक जून से यूपी के सिर्फ चौदह जिलों में रहेगा कोरोना कर्फ्यू, इकसठ जिलों में आंशिक ढील का ऐलान। जी हां, उत्तर प्रदेश में वैश्विक महामारी कोरोना वायरस संक्रमण की रफ्तार लगातार धीमी हो रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अगुवाई वाली सरकार की टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट की नीति से कोविड नाइन्टीन के एक्टिव मामलों में भारी गिरावट आई है। यही वजह है कि उत्तर प्रदेश अब अनलॉक की तरफ अग्रसर है। योगी सरकार ने एक जून से उत्तर प्रदेश के सिर्फ चौदह जिलों में कोरोना कर्फ्यू लागू रखने का फैसला किया है। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने कोरोना कर्फ्यू को और एक सप्ताह के लिए यानी कि सात जून तक बढ़ाने की घोषणा की। हालांकि राज्य में कोविड की स्थिति में सुधार होने पर प्रतिबंधों में आंशिक रूप से ढील दी गई। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर नहीं लगेगी रोक, दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा सेंट्रल विस्टा महत्वपूर्ण आवश्यक राष्ट्रीय परियोजना है। जी हां, दिल्ली हाईकोर्ट ने सोमवार को सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को महत्वपूर्ण आवश्यक राष्ट्रीय परियोजना बताया। कोर्ट ने इस पर रोक लगाने से साफ इनकार करते हुए याचिका खारिज कर दी। कोर्ट ने निर्माण कार्य पर रोक लगाने से इनकार करते हुए कहा कि चूंकि श्रमिक साइट पर रह रहे हैं, इसीलिए निर्माण कार्य को स्थगित करने का कोई सवाल ही नहीं उठता।
सीबीएसई परीक्षाओं को लेकर शिक्षा मंत्री की प्रियंका गांधी को पत्र, कहा छात्रों की आवाज़ सुननी चाहिए। जी हां, कांग्रेस की महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने सीबीएसई की बारहवीं कक्षा की परीक्षाओं को लेकर केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को चिट्ठी लिखी है। अपने पत्र में उन्होंने शिक्षा मंत्री को छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों के कई सुझाव दिए हैं। प्रियंका गांधी ने कहा कि इनकी आवाज़ को सुना जाना चाहिए। प्रियंका गांधी ने पत्र को ट्विटर पर साझा करते हुए लिखा कि उन्होंने सीबीएसई की परीक्षाओं को लेकर छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों से मिले कई सुझावों से शिक्षा मंत्री को अवगत कराया है। आपको बता दें कि प्रियंका गांधी कोरोना महामारी के दौर में परीक्षा कराने का विरोध कर रही हैं। उन्होंने कई बार सीबीएसई की बारहवीं कक्षा की परीक्षा को रद्द करने की मांग भी की है। आपको बता दें कि परीक्षा रद्द करने की मांग वाली याचिका पर विशेष अदालत में सुनवाई भी हुई, जिसे तीन जून तक के लिए स्थगित कर दिया गया।